नमस्कार दोस्तों, ये CD DVD जैसे टर्म जो हमारी परीक्षाओं में आते हैं, ये optical disk kya hai और ये एचवीडी क्या है और ये कैसे काम करता है, यानी जितने भी optical disk हैं ये काम कैसे करता है, सबकी क्षमता क्या होती है और इसका इस्तेमाल क्यों होता है। अगर ऐसे सवाल आपके एग्जामिनेशन में आते हैं या आपके निजी जिंदगी में भी ऐसे सवाल का जवाब आप ढूंढते हो तो ये सेशन आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है। नमस्कार, मेरा नाम है विवेक पांडे, स्वागत है Adda247 के प्लेटफॉर्म पे और आज हम डिस्कस करने वाले हैं secondary memory का एक और उदाहरण जिसका नाम है optical disk और उसके कितने प्रकार हैं, वो कैसे काम करते हैं और ये इस टॉपिक से हमारे एग्जामिनेशन में कैसे प्रश्न आते हैं, इन सारे सवालों का जवाब है जो आज के सेशन में मैं आपको देने वाला हूं। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करता है। About the optical disk which is an example of secondary memory. चलिए बात करते हैं दोस्तों। मैं आपको बता दूं, जैसे कि कल ही मैंने आपको बताया था कि secondary memory kya hai, वो मेमोरी जो सीपीयू से इनडायरेक्टली कनेक्टेड है वो हमारा secondary memory है। उन्हीं में से एक उदाहरण हमारा होता है मैग्नेटिक डिस्क, जिसके बारे में कल की वीडियो में मैंने अच्छे से विस्तार से बता दिया था। जो भी नए बच्चे हैं वो कल वाली वीडियो जरूर जाके देखिएगा, जहां पे मैंने मैग्नेटिक डिस्क के बारे में बताया था। और आज मैं बताने वाला हूं किसके बारे में, तो मैं आज यहां पे optical disk के बारे में बताने वाला हूं। ठीक है, चलिए देखिए बात करते हैं दोस्तों। आपने नाम सुना होगा optical disk, मैंने एक एग्जाम्पल भी आपको दिया था जिसके स्पेलिंग में दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर मैंने एक हिंट भी दिया था, एक ऐसा डिस्क शब्द इस्तेमाल हो और जिसके स्पेलिंग में डी I S C लिखा रहे तो उसे हम लोग ऑप्टिकल ही कहते हैं। ठीक है, एक समझने का है, एक ट्रिक कह सकते हैं इसको। जैसे कि CD, CD के स्पेलिंग compact disk होती है, तो ये हमारा क्या है, ये हमारा एक मैग्नेटिक डिस्क है। दूसरा हमारा DVD, नाम सबने सुना है, और DVD का फुल फॉर्म आपका डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क या इसको वीडियो डिस्क भी कहते हैं। पहले ये वीडियो डिस्क था, यानी इसे वीडियो स्टोरेज के लिए, अब मल्टीपल डेटा है जो यहाँ पे हम स्टोर करते हैं, इसीलिए इसको हम लोग वर्सेटाइल डिस्क कहते हैं। तीसरा हमारा blue ray storage, blue ray disc जिसको हम लोग कहते हैं, वो भी हमारा ऑप्टिकल का ही एक उदाहरण है। और हमारा एचवीडी जो एक बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा है जो स्टोर करता है दोस्तों, वो भी हमारा क्या है, तो वो भी याद रखिएगा हमारा optical disk ही है। तो ये सब क्या है, कैसे काम करता है, सबकी कैटेगरीज कितनी है, इस सब के बारे में विस्तार से आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे मैं बात पहले बात करता हूं किसके बारे में, तो CD के बारे में। ये आप देख सकते हो, CD के बारे में बात करेंगे। आ, उससे पहले मैं optical disk के मैकेनिज्म के बारे में आपको बता दूं। आपको अगर आपने अगर कल का वीडियो देखा होगा जहां पे मैंने बताया था कि अगर आपके पास कोई hard disk है तो उसमें डेटा कैसे स्टोर होता है, तो ट्रैक और सेक्टर के फॉर्म में स्टोर होता है, रीड कैसे होता है, राइट कैसे होता है, इन सारे सवालों को जवाब है जो मैंने कल की वीडियो में दे दिया था। ठीक है, आज मैं आपको वही काम जो जैसे कल मैंने बताया था कि डेटा कैसे स्टोर होता है hard disk में, उसी तरह मैं आपको बताऊंगा कि optical disk कोई भी हो, CD, DVD, HVD, BRD कोई भी हो, तो उसमें डेटा कैसे स्टोर होता है और वो कैसे रीड और राइट किया जाता है। ठीक है, उसी के बारे में आज हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं।
दोस्तों नॉर्मली ये आपका डिस्क होता है, आपने देखा होगा यहाँ पे ऐसे ही सर्कुलर रूप में होता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि डिस्क कैसा होता है तो सर्कुलर होता है, ये देखने की बात है, सबको मालूम है, ठीक है। सवाल क्या बनता है सर, ये डिस्क जो है किस मटेरियल का बना होता है? तो याद रखिएगा ये मेरा पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक का बना होता है। ये बेसिकली जो मटेरियल है वो पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक का बना होता है और जिसके कॉर्नर में एक एल्युमिनियम का एल्युमिनियम का फॉल लगा होता है, ठीक है। आपने देखा होगा कॉर्नर में आपको दिखता हो, ये जो सबसे किनारा है जिसको हम लोग लेबल कहते हैं, तो ऑलमोस्ट ये मटेरियल जो है वो पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक का बना होता है, एक तरह से प्लास्टिक ही होता है और यहाँ पे एल्युमिनियम का एक कोटिंग किया रहता है। आप देखना थोड़ा सा शाइनिंग भी रहेगा कॉर्नर, ऐसे करके आप देख भी सकते हो, ठीक है। तो मटेरियल क्या इस्तेमाल हो रहा है दोस्तों? तो मटेरियल इसमें इस्तेमाल हो रहा है पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक और एल्युमिनियम का, ठीक है। एल्युमिनियम का कोटिंग किया रहता है साइड से, जो लेबल बना होता है वो एल्युमिनियम का होता है, ठीक है। ठीक है सर, ये सवाल अगर आ जाए एग्जाम में कि optical disk किसके बना होता है, तो आंख बंद करके पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक का बना होता है, ये क्लियर हो गया, ठीक है। जैसे उसमें बनाया बताया था मैंने, मैग्नेटिक डिस्क होता है, मैग्नेट होता है, वो एक मशीन है, मैकेनिज्म पे काम करता है। उसी तरह अगर यहाँ मटेरियल की बात करें तो मटेरियल यहाँ पे क्या इस्तेमाल हो रहा है, पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक का इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। दूसरा पॉइंट ये आता है कि सर आपने एक बताया था उसमें कि डेटा जो है ट्रैक और सेक्टर के फॉर्म में होता है, यहां डेटा कैसे होता है? जैसे आपको याद होगा, जो मैं उन कल वाली वीडियो को कोरिलेट इसलिए कर रहा हूं कि आप आज वीडियो वाला जो देख रहे हो कल का वीडियो भी जरूर देखना, क्योंकि कल मैं बहुत सारा टर्मिनोलॉजी जो मैंने कल वहां पे जिक्र किया था जिसका उपयोग आज की वीडियो में मैं यहाँ पे करने वाला हूं, ठीक है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जैसे ये वहां पे आपको याद होगा कि मैंने बताया था ऐसे प्लेटर होता है और ऐसे ट्रैक के रूप में डेटा हमारा होता है और फिर वो ऐसे सेक्टर के रूप में डिवाइड होता है। ये hard disk या कोई भी मैग्नेटिक डिस्क में है जो डेटा इस रूप में होता है। उसी तरह अगर मैं बात करता हूं CD में, तो CD में जो डेटा होता है वो भी ऐसे सर्कुलर ही जाएगा। अगर पूछा भी जाए कि कैसे डेटा रखा था, सर्कुलर ही जाता, क्योंकि डिस्क ऑलरेडी सर्कुलर ही है। लेकिन इसमें डेटा ना पिट और लैंड के फॉर्म में होता है। पिट और लैंड क्या है वो मैं आपको बता दूं। बेसिकली आ, इसके अंदर जो होता है आप याद रखिएगा ऐसे करके बना होता है, ये ऐसे ऐसे। तो डेटा का जो फॉर्मेशन होता है दोस्तों वो किसी इस तरह से होता है, इसे हम लोग कहते हैं पिट एंड लैंड, ठीक है। ये जो उभरता हुआ पार्ट है, इसे उभरता हुआ पार्ट है, इसे हम लोग पिट कहते हैं, ठीक है। और ये पिट का जो इर्द गिर्द ये वाला भाग हो गया, ये खाली वाला जो स्पेस होता है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग लैंड कहते हैं, ठीक है। तो किस फॉर्म में रहता है डेटा यहाँ पे, पिट और लैंड के फॉर्म में होता है। बेसिकली डेटा जब रीड होता है ठीक है, सॉरी डेटा जब राइट होता है तो हमारा ये पीट वाला पार्ट है वो एक्टिवेट होता है, ठीक है, पीट वाला पार्ट है वो एक्टिवेट हमारा यहाँ पे होता है। तो याद रखिएगा डेटा किस फॉर्म में है यहाँ पे, तो पिट और लैंड के फॉर्म में है, ठीक है, पिट और लैंड के फॉर्म में। और ये पिट और लैंड फॉर्मेशन जो होता है, जैसे जैसे इसमें डेटा आता जाएगा ये पिट एंड लैंड फॉर्मेशन होता जाएगा, वो भी क्या होगा ना, ये सेंट्रल से ही बनेगा, यानी कि स्टार्टिंग आपका यहाँ से ही होने वाला है, ठीक है, और ऐसे ऐसे करके ये ऐसे ऐसे करके ये कॉर्नर पर जाने वाला है, ठीक है, समझ में आ गया। जैसे वहां पे मैंने बताया था कि डेटा का जो वहां पे रख रखाव है वो ट्रैक और सेक्टर के फॉर्म में है, उसी तरह यहाँ पे किस फॉर्म में है, तो पिट और लैंड के फॉर्म में। पिट ये ऊपर पीच वाला पार्ट है उसको पिट कहते हैं, ठीक है। ये बात समझ में आ गया, दो चीजें क्लियर है। आगे अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, ये पिट है और ये लैंड है और ये भी आपको दिख रहा है। दूसरा पॉइंट ये आता है कि जैसे आपको याद होगा कि उसमें जो डेटा रीड राइट का जो काम करता था, एक हेड लगा होता है, एक हेड लगा होता था जो डेटा को रीड और राइट करता था। उसी तरह यहाँ पे क्या होता है, जैसे भी हम डिस्क ड्राइव में डालते हैं, इसमें एक लेजर, एक ऐसे पिन टाइप का बना होता है, वो लेजर बीम छोड़ता है। क्या? लेजर बीम। तो डेटा जो रीड और राइट इस करता है, कौन करता है, तो लेजर बीम के द्वारा, यानी लेजर किरणों के द्वारा, लेजर किरणों के द्वारा वहां पे डेटा को एक्सेस किया जाता है या रीड राइट किया जाता है। हम यहाँ पे क्या अगर पूछा जाए कि CD प्लेयर में या DVD प्लेयर में डेटा का रीड राइट फॉर्मेशन कैसे होता है, तो ये हमारा आ, लेजर बीम के द्वारा होता है दोस्तों। डेटा कैसे रखा रहता है, तो पीटर लैंड के फॉर्म में रखा रहता है। और चौथा सवाल ये अगर आता है कि सर किस मटेरियल का बना है, तो वो मेरा पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक का बना होता है, जो साइड से एल्युमिनियम कोटेड होता है। तो जनरली कोई भी अगर optical disk है तो उसका स्ट्रक्चर इसी तरह ही होता है, ठीक है, याद रखिएगा। जैसे ही ये सब कुछ नॉर्मल रहे और जैसे वहां पे लेजर बीम वहां पड़ता है तो पिट का फॉर्मेशन हो रहा है, यानी डेटा वहां पे राइट किया जा रहा है, तो उसी को रिफ्लेक्टिव सरफेस कहते हैं। यानी भी जहां पे वो बीम पड़ रहा है, जहां पे वो रे पड़ रहा है और डेटा का वहां पे यूज हो रहा है या रीड कर रहा है, राइट कर रहा है, तो उस एरिया को हम रिफ्लेक्टिव सरफेस कहते हैं, ठीक है। तो याद रखिए नॉर्मली ऐसे प्लेन सरफेस ही है, लेकिन जैसे ही वहां पे डेटा वो पिट और बुल, पिट और लैंड, सॉरी बुल बोल रहा हूं, पिट और लैंड का फॉर्मेशन होता है, यानी पिट का फॉर्मेशन जब वहां पे हो रहा है तो उसे रिफ्लेक्टिव सरफेस कहते हैं, ठीक है। उसे क्या कहते हैं, रिफ्लेक्टिव सरफेस कहते हैं, ठीक है। तो याद रखिए अगर पूछा जाए कि पिट और लैंड का फॉर्मेशन किस सरफेस पे है, या तो आप कहिएगा रिफ्लेक्टिव सरफेस पे, ठीक है। ये तीन चार पांच सवाल हैं जो, जो optical disk से डेप्थ तक पूछा जा सकता है, अंदर तक पूछा जा सकता है, जो मैंने आपको बता दिया। मैं एक समरी बता दूं कि optical disk kya hai, तो आपको मालूम है कि ये मेरा एक सेकेंडरी स्टोरेज मीडियम है, याद रहेगा। दूसरा किससे बना होता है, तो पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक का बना होता है। डेटा किस फॉर्म में है दोस्तों, तो डेटा यहाँ पे पिट और लैंड के फॉर्म में है। आ, डेटा रीड राइट कैसे होता है, तो लेजर बीम के द्वारा यहाँ पे डेटा रीड राइट होता है। इन सारे सवालों का जवाब है जो आज आपको यहाँ पे मिल चुका है अबाउट द optical disk, ठीक है। ये कॉमन कोई भी हो, CD DVD हो, सब में ये फॉर्मेशन वहां पे होगा। क्लियर है, मैं उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा, ठीक है।
दूसरा पॉइंट, अब आते हैं टाइप्स में, ठीक है। तो सबसे पहला टाइप्स यहाँ अभी इससे पहले जो मैंने बताया वो थोड़ा सा दिमाग लगाना, थोड़ा सा समझना था। मैं कॉन्सेप्चुअल चीजें यहाँ पे जिक्र करूंगा, क्यों करूंगा? क्योंकि सर मैंने आपको पहले ही भी कहा कि मैं आपको आ, गेट के अंदर जाने के लिए तैयार कर रहा हूं, साथ ही साथ गेट के अंदर अब आप चले जाओगे सिस्टम के अंदर में तो वहां पे कैसे स-, आ, काम करना है, वहां पे भी ये सारी चीज़ें जो आपको वहां पे आप बेनिफिट करेगी या फिर आपको मदद करेगी। तो इसीलिए हर तरह से मैं आपको तैयार कर रहा हूं, हर तरह का इंफॉर्मेशन यहाँ पे मैं दे रहा हूं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और सिस्टम में अंदर जाने के बाद भी आप वहां पे उसका यूटिलाइज कर सकते हो, ठीक है। चलिए, आपके पास कोई भी नॉलेज है, आप कहीं ना कहीं उसका इंप्लीमेंट जरूर कर लेते हो, ठीक है। तो अब आते हैं मुद्दे पे। तो सर दोस्तों CD, जैसे मैंने बताया कि optical disk के उतने सारे प्रकार हैं, उन्हीं में से एक प्रकार है हमारा CD, CD compact disk, जिसको हम लोग कहते हैं। अभी मैंने बताया भी था CD का मतलब, वैसे ऑलरेडी मैंने इसके बारे में लिख भी दिया है स्टार्टिंग में ही, compact disk हम लोग इसे कहते हैं, ठीक है। compact disk हो गया, तीन टाइप का होता है, CD रोम होता है, CD R W होता है, C D W R M. C D ROM का मतलब होता है compact disc read only memory, कहीं लिख लेना साइड में, मैं बताऊं वैसे याद भी हो जाएगा। आर ओ एम मतलब रीड ओनली मेमोरी। यहां अगर ये CD हम परचेज करेंगे CD रोम, तो ये क्या होगा, ये एट अ टाइम मैन्युफैक्चरिंग इसमें डेटा डाल दिया जाता है और सिर्फ हम रीड कर सकते हैं, सिर्फ रीड कर सकते हैं, उस डेटा को हम लोग चेंज नहीं कर सकते हैं। CD ROM read only memory. आप नोटिस करना, जो एंटीवायरस की CD आती है, एंटीवायरस का CD आता है ना भाई, या फिर हम लोग जो सॉफ्टवेयर की CD परचेज करते थे, ठीक है, तो जो वो सब क्या होता था कि हम खुद लाके कुछ नहीं कर रहे हैं, ऑलरेडी उसमें डेटा रखा हुआ है, हम बस उसका यूज कर रहे हैं, यानी उस डेटा को सिर्फ रीड कर रहे हैं दोस्तों। तो याद रखिएगा, जैसे सॉफ्टवेयर की CD होती है, एंटीवायरस की CD होती है, एंटीवायरस भी एक सॉफ्टवेयर ही होता है। तो दोस्तों ये सारी जो CD है उसमें डेटा कैसा होता है, तो रोम के फॉर्म यानी रीड ओनली मेमोरी के फॉर्म में होता है, ठीक है। यानी सिर्फ डेटा को हम लोग रीड कर सकते हैं, इसको एक्सेस मतलब इसके साथ राइट नहीं कर सकते, सिर्फ डेटा का वहां हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला टाइप हो गया CD रोम। दूसरा है हमारा C D R W. R W का मतलब होता है रीराइटेबल या रीयूजेबल भी कह दो या रीडेबल राइटेबल भी कह दो। मैं पुनः बताता हूं, CD R W को हम लोग रीराइटेबल कह दें, रीडेबल राइटेबल कह दें या रीयूजेबल भी कह दें, ऑल आर सेम, ठीक है। ऑलरेडी मैंने बता दिया इसके बारे में। इसकी खासियतें क्या है दोस्तों, अगर इस CD को आप परचेज करते हो, आपने एक CD लिया, ठीक है, इसमें आपने CD में क्या किया, एक मूवी डाल दिया, बाहुबली, बाहुबली मूवी आपने उसमें डाल दिया, ठीक है, बहुत चर्चित मूवी, उसी के बारे में जिक्र करूंगा, ठीक है। तो आपने उसमें बाहुबली डाल दिया, ठीक है सर, बाहुबली देख लिया, देख लिया। अब मेरा मन कर रहा है कि बाहुबली को हटा के उसमें आर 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 डाल दूं, ठीक है, तो वो काम आप कर, यानी कि डेटा को रीयूज बार बार कर सकते हो, डेटा को उसमें बार बार चेंज कर सकते हो, रीराइटेबल, रीड, रीराइटेबल, बार बार राइट उसमें हम लोग कर सकते हैं। किसमें? तो हमारा आर डब्ल्यू में। तो रीराइटेबल में क्या है कि डेटा हम बार बार चेंज कर सकते हैं। एक बार CD लाए, उसमें बाहुबली देख लिए, उसको हटा के फिर उसमें आर आर डाल दिए, उसको हटा के फिर कुछ और मूवी डाल दिए, फिर उसको हटा के फिर कुछ और मूवी डाल दिए। ऐसे डेटा का बार बार हम लोग चेंजेस कर सकते हैं अगर हमारे पास CD R W है, यानी कि रीराइटेबल या रीडेबल राइटेबल या रीयूजेबल डिस्क है। अगर आपसे पूछा भी जाए परीक्षाओं में, ये सवाल भी आता है कि इनमें से कौन सा CD है जो रीयूजेबल है दोस्तों, तो आंसर हमारा होगा CD R W. अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि इनमें से कौन सा ऐसा CD है जो राइट प्रोटेक्टेड है, राइट प्रोटेक्टेड ये एग्जाम में आ भी चुका है, इसलिए मैं इस सवाल का यहाँ पे जिक्र भी कर रहा हूं कि इनमें से कौन सा CD है जो राइट प्रोटेक्टेड है, तो वो होगा हमारा CD रोम है जो राइट प्रोटेक्टेड है। रीयूजेबल कौन है? तो हमारा आर डब्ल्यू है, वो हमारा रीयूजेबल है। ये दो चीज क्लियर हो गया, मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। तीसरा टाइप है हमारा C D W O R M, write once read many, write once read many, लिख लेना कहीं, नाम से ही क्लियर है। अब इसकी खासियतें क्या है? इसकी खासियतें ये है कि सर मार्केट से आप ब्लैंक CD लाते हो, ब्लैंक CD लाते हो, उसमें एक बार ही डेटा रीड राइट करने की आपको परमिशन देता है, यानी एक बार आपने उसमें बाहुबली डाल दिया तो बस बाहुबली ही रहेगा, आप उसको चेंज नहीं कर सकते हो। हाँ, लेकिन क्या कर सकते हो, बहुत बार रीड कर सकते हो, यानी कि एक बार देखो बाहुबली को, दो बार देखो बाहुबली को, चार बार, जितना बार चाहो उस डेटा को रीड कर सकते हो, लेकिन राइट उसमें मात्र एक ही बार कर सकते हो। डब्ल्यू ओ आर एम की खासियत यह है दोस्तों कि आप एक ब्लैंक CD लाते हो, अगर आपने मार्केट से परचेज किया है C D W O R M यानी write once read many CD, तो उसमें एक बार ही डेटा को राइट करोगे और बार बार रीड करोगे दोस्तों, ठीक है। तो ये खासियत थी C D W O R M की, ठीक है, याद रखिएगा। मैंने तीनों के बारे में विस्तार से बता दिया और क्या खासियतें हैं और प्रश्न भी क्या बन सकता है इसमें, वो भी मैंने आपके साथ यहाँ पे जिक्र कर लिया, याद रखिएगा और कहीं राइट डाउन भी करते जाइएगा। दूसरा पॉइंट, अगर पूछा जाए इसकी क्षमता कितनी होती है तो अप टू सात सौ एम बी, सात सौ एम बी, साढ़े सात सौ एम बी, छः सौ अस्सी एम बी, छः सौ पचास एम बी, यानी कि आपका साढ़े सात सौ, आठ सौ के आसपास, यानी एक जी बी से कम ही रहता है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि इसकी क्षमता कितना है तो अप टू सात सौ एम बी या सात सौ पचास एम बी, आठ सौ एम बी, छः सौ पचास, ऐसा कुछ ऑप्शन में लिखा है तो आपका सही आंसर होगा, ठीक है। तो क्षमता इसकी कितनी होती है, अप टू सात सौ एम बी, याद रखिएगा, ठीक है। सात सौ, साढ़े सात सौ भी लिखा रहेगा, आठ सौ भी लिखा रहेगा ऑप्शन में, तो गलत नहीं है।
क्योंकि उतना क्लोज ऑप्शन आपके एग्जाम में नहीं देगा, या तो देगा 700 एमबी या डायरेक्ट लिख देगा आपका जीबी वगैरह में, ठीक है। तो याद रखिए अगर इसी के इर्द गिर्द आपको मिल रहा है 50 आगे पीछे तो आंसर आपका सही है, ठीक है। तो CD रोम की क्षमता इतना ही होती है, मैं उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों ये मैंने आपको पूरा बता दिया CD के बारे में। दूसरा जो टाइप आता है optical disk का वो है हमारा DVD, ठीक है, जिसके बारे में मैंने बताया, इसे डिजिटल वीडियो डिस्क भी कहते हैं या डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क भी कहते हैं। दोस्तों थोड़ा इसके बारे में जिक्र करते हैं। ये तीन टाइप तो इसका होगा ही, वो रोम, आर डब्ल्यू, डब्ल्यू आर एम तो होगा ही, ये वही खासियतें हैं जो मैंने इससे पहले जिक्र किया। इसके अलावा इसमें कुछ एडिशनल भी आता है। क्या क्या आता है? तो S S S L, D S S S L, ये क्या है? Single side single layer, single side single layer, double side single layer, double side single layer, double side double layer, ठीक है। एक सेकंड, तो ये जितना भी प्रकार है, जैसे हम लोग कह सकते हैं single side single layer, single side double layer, double side single layer या डबल साइड डबल लेयर, ये इसका सारा टाइप होता है। मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया, ठीक है। तो दोस्तों ये इसके प्रकार हैं, single side single layer, single double side double layer, ठीक है। I hope you get it the point. कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं, कोई इशू यहाँ पे नहीं है, समझ में आ गया। इसका भी रीड राइट वाला वही कॉन्सेप्ट है। ये क्यों बांटा गया है सिंगल? क्योंकि क्षमता इसका ना वेरिएशन है। आ, याद रखिएगा इसकी क्षमता जो है वो 4.7 जीबी से लेकर हमारा अप टू 17 जीबी तक आया था, ठीक है। यानी 4.7 जीबी से लेकर 17 जीबी तक। आपको याद होगा या नहीं होगा मैं आपको बता दूं, जिस समय CD का दौर था उस समय क्या था कि आ, किसी एक मूवी को देखने के लिए तीन डिस्क आता था, तीन डिस्क आता था। जब DVD का दौर आया तब ऐसा हुआ कि एक ही DVD में चार चार मूवी हमें मिलने लगा। जिस समय हम लोग पढ़ाई करते थे उस समय यही होता था कि जिसमें स्कूल में थे उसमें CD वगैरह आया था, तो क्या करते थे कि कोई मूवी लाना है भाई देखने के लिए, घर में तो CD प्लेयर हुआ करता था उस ज़माने में, तो हम लोग क्या करते कोई एक मूवी उसका तीन कैसेट देता, part one, part two, part three, ठीक है। जब कॉलेज गए तब DVD आ चुका था मार्केट में, ठीक है। तो DVD आ चुका था तो हुआ क्या भाई, एक DVD खरीदो उसमें पांच पांच मूवी मिल जाता था, चार चार मूवी मिल जाता था। तो ऐसा इसलिए कि मिल जाता था क्योंकि इसकी क्षमता तो इतनी होती थी 4.7 जीबी से लेकर 17 जीबी के आसपास। तो आपके सवाल में एग्जाम में यही पूछा जाएगा, इसकी क्षमता क्या होती है, इसके टाइप क्या होते हैं, इसके क्या खासियतें हैं या फुल फॉर्म्स वगैरह है। यही छोटे छोटे सवाल है जो यहाँ से आपके एग्जाम में बनेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये भी पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। तीसरा जो डिस्क है दोस्तों याद रखिएगा, तीसरा जो अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, तीसरा कौन सा टाइप हो जाएगा, तो अगला जो है हमारा वो है बीआरडी, ब्लू रे डिस्क। बस फर्क इतना है कि इसकी स्टोरेज क्षमता उससे ज़्यादा है, ठीक है। आ, ये आपका ये भी होगा, ये भी आपका होगा आर ओ एम के फॉर्म में, डब्ल्यू आर एम के फॉर्म में, आर डब्ल्यू के फॉर्म में, ये भी होता है, ठीक है। लेकिन क्षमता इसका क्या है भाई, कोई पच्चीस जी बी का, सॉरी पच्चीस जी बी का आया था, फिर पचास जी बी का आया, ठीक है, और सौ जी बी का भी ये आया, ठीक है। और ये बढ़ेगा, ये बढ़ भी रहा है और बढ़ेगा भी, क्योंकि ये खत्म हुआ नहीं है, ये चल ही रहा है थोड़ा, ठीक है, ठीक है। धीरे धीरे अब तो ओमिट ही हो जाएगा, लेकिन इसकी स्टोरेज क्षमता इतनी तक गई, ठीक है, इसीलिए आपका क्या हुआ ब्लू रे स्टोरेज, क्योंकि इसकी क्षमता ज़्यादा है, ठीक है, याद रखिएगा। आपने कभी नोटिस किया होगा किसी भी मूवी, अगर अच्छी क्वालिटी मूवी आप देख रहे हो तो नीचे लिखा रहता था ब्लू रे स्टोरेज, कभी नोटिस करना, ठीक है, यानी उसकी रिकॉर्डिंग कर स्टोर जो की गई थी वीडियो, वो ब्लू रे स्टोर में स्टोर की गई थी। आप नोटिस करना, बहुत सारे मूवी में जो अच्छी क्वालिटी में आता है, अभी नहीं थोड़ा सा आजकल तो भाई सब भी एच डी में ही आ रही है, लेकिन थोड़ा उस दौर में जब फोर जी नहीं था तो उसमें क्या था ना कि आप देखना कभी भी ब्लू रे स्टोरेज लिखा रहता था। क्यों? क्योंकि भाई उस फिल्म की जो पहले फॉर्मेशन स्टोर की गई थी पोर्टेबल डिस्क में, वो ब्लू रे में करी गई थी, ठीक है। तो याद रखिएगा ब्लू रे के बारे में इतना ही याद रखना है कि ये भी एक optical disk है और इसकी क्षमता पच्चीस जी बी, पचास जी बी, सौ जी बी के आसपास इसका स्टोरेज क्षमता होता है। तो ये है हमारा ब्लू रे डिस्क। फुल फॉर्म ये पूछा जाएगा, ठीक है, ये किसका एग्जाम्पल है वो आपका पूछा जाता है। तो आई उम्मीद करता हूँ कि ये सवाल का जवाब आपको यहाँ पे मिल गया होगा। चलिए अगला जो टाइप है दोस्तों वो है हमारा एच वी डी, जिसे हम लोग होलोग्राफिकल वर्सेटाइल डिस्क कहते हैं। ये बढ़ ही रहा है, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा डेटा स्टोर करने वाला optical disk है। ये अभी जो आ, देखने में आ रहा है वो सर 3.5 टेराबाइट, यानी टेराबाइट में भी इसका स्टोरेज होता है। एक टेराबाइट, दो टेराबाइट, अब तो तीन साढ़े तीन टेराबाइट के आसपास भी ये बढ़ेगा ही, ठीक है, ये ख़त्म नहीं होगा क्योंकि ये रनिंग टेक्नोलॉजी है। तो दोस्तों एच वी डी भी हमारा होलोग्राफिकल वर्सेटाइल मतलब optical disk ही है जो इस लेवल तक का डेटा को स्टोर करती है। जितने भी एनिमेटेड मूवीज़ वगैरह बनती है या जितने भी हम लोग ग्राफिकल वर्क होता है वहाँ पे भाई कोई भी ग्राफिक्स है वो हाई क्वालिटी में होता है। जैसे मान लो कि कोई भी एनिमेटेड मूवी होता है, अवतार वगैरह कुछ भी देख लो, तो दोस्तों वो क्या है कि उसको ज़्यादा डेटा स्टोरेज चाहिए, तो वहाँ पे क्या है एच वी डी वगैरह का इस्तेमाल होता है। इसलिए एच वी डी वगैरह कमर्शियल यूज़ ज़्यादा है, पर्सनल यूज़ में लोग नहीं लाते हैं। तो दोस्तों एच वी डी भी एक ऐसा optical disk है जो लगभग टेराबाइट में डेटा स्टोर करता है। अगर आपसे पूछा जाए इनमें से कौन सा है जो हाईएस्ट कैपेसिटी है डेटा स्टोर करने का, तो वो मेरा एच वी डी है, ठीक है। अगर जितने भी optical disk हैं उनमें से एच वी डी है जो सबसे ज़्यादा डेटा स्टोर करता है, अप टू टेराबाइट, एक टेराबाइट, दो टेराबाइट, लेटेस्ट मैंने बताया 3.5 टेराबाइट के आसपास इसका स्टोरेज कैपेसिटी होता है। फुल फॉर्म याद रखिएगा, ये एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा। चलिए तो दोस्तों ये था आज के वीडियो का सारांश जो मैंने आपके साथ जिक्र किया अबाउट द optical disk. मैंने आपसे एक समरी सिर्फ बता दूं, आज मैंने आपके साथ जिक्र किया optical disk kya hai, तो ये सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है, ये कैसे काम करता है, इसमें डेटा कैसे स्टोर होता है, डेटा रीड राइट कैसे होता है, कौन सा मटेरियल का इस्तेमाल इसमें होता है, optical disk के कितने प्रकार हैं और उसके भी कितने सब प्रकार हैं और उसकी क्षमता कितनी है, वो मैंने आज के वीडियो में आपके साथ जिक्र किया। मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो जो है आपको बहुत अच्छा लगा होगा, आपको पसंद आएगा और आपके एग्जाम पॉइंट से भी जो जो पॉइंट बन सकता था वो भी मैंने यहाँ पे इंसर्ट कर दिया, ठीक है। आप कोई भी एग्जाम की तैयारी करते हो, ठीक है, इसलिए मैंने जीरो लेवल से स्टार्ट किया है और बहुत इन, इन मतलब इंटरनल इंफॉर्मेशन मैं आपको यहाँ शेयर कर रहा हूँ। अगर ये इन्फॉर्मेशन सिर्फ आपके दिमाग में है तो निकट में कोई भी एग्जामिनेशन आएगा तो वहाँ पे सिर्फ अगर हम क्वेश्चन भी करवा देंगे तो आपको बहुत आसानी से अच्छा स्कोर एग्जाम में कर लोगे दोस्तों। यही हमारी कोशिश यहाँ पर है कि पहले मैं आपको सारा कॉन्सेप्ट यहाँ पे दे दूँ, ठीक है। चलिए, तो ये आज का वीडियो मैं यहीं पे अंत करता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आएगा और, और हमसे आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं ज़रूर हर बच्चा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि सर आपको मुझे ये रिक्वायरमेंट है, मुझसे इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, मुझे ऐसी क्लासेस चाहिए। मैं आपके हर कमेंट का वहाँ पे जवाब दूंगा और मैं आपके कमेंट का वहाँ पे वेट भी करूँगा दोस्तों, ठीक है। तो हर बच्चा अपना रिव्यू मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें जिससे आ, आपके एक्सपेक्टेशन को मैं समझ सकूँ और मैं उसका जवाब आपको यहाँ पे दे सकूँ। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलता है अगले वीडियो में अगले क्लासेस के साथ कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए good luck, good bye and take care दोस्तों।